नमस्कर दोस्तो आप सुभी को अमरा चैनल में श्वागत हैं दोस्तो आपको बात करने वाला है Sneck bite के बारे में इंडिया का most भे नमा स्नैक चाहे हो कमन करएथ हो कोब्रा हो चाहे रसल वाइपर चाहे सौस्कोल वाइपर कभी भी किसी भी बक्त कोई भी सांप काट ले, चाहे आपके सांबने काटे तो आपको पता चलता, लेकिन आगर आपको सांप नहीं काटा हो, आप सांप को नहीं देखे हो, उस समय में आप क्या करें? कि आपको बेना जरिला साब को नोनने वाइट के लिए उसके बाद इसे पहले बात करने वाले हैं काल एक यूपीव से, बराय एक बराइच में एक छोटी से बच्ची को स्नेक बाइट हुआ, स्नेक बाइट के बाद बच्चे जब वमिटिक करने लगा, पेट में दर्थ होने लगा, घरवाला सुचे कि उसको कोई अनपच हुआ है, उस समय में वो लोग डॉक्टर को पास ले गिए, जैनरल फीसियन का और वहाँ पर जाने का बाद डॉक्टर को समझ में नहीं आ रहा था, उस समय में उस मरेच को लेकर वहाँ से बहतर इलाज के लिए जिला होस्पिटर लेके गए, और वहाँ पर उस बच्चे का मौत हो गया, दोस्तों बहुत दुख की बात है, क्योंकि हमारा देश में अभ समय को बात है, दोस्तों सबसे पहला बात यह है, क्योंकि हमारा दो चार स्टेट में यह सम नजर आता और बहुत सारा साफ है, लेकिन यह साफ स्टेट वाइज पायता है हर स्टेट मे पाता है लेकिन आ वाइपार सोस्के वाइपार और मोनोकोट कोब्रा और स्पेक्टिकल कोब्रा यह लेकिन दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं कि आगर आपको नजर नहीं आया कोन साव बाइट कीया तो उव्ह समय हम अब कैसे डिसाइट करें कैसे पता लागागी तो विडियो को यार करें बज defined to निशा नजर आएगा दोनों यह अगर देख लें तो सबसे पहला नजर आ रहा है तो यह भी कुण नहीं है कि आपको कोई भेनमा स्नेक अटा है क्यूंकि कभी-कभी होता है कि आप जंगल जाड़ी कहीं जा रहे होते हैं उस समय में कोई काटी भी आपके पैर में लग सकता है यह कहीं जागा में एक ही जागह में दो हाड़ी से स्क्रेच हो सकता है तो उसको समझा ना बैठे कि कोई ज़रीला साव कटा है ज़रीला साब कभी सब्सक्राइब आपको पसिन आने ले गया तो आप तुरण सोच लीजी है कि आपको कोई snack bite हुआ है लेकिन आपको कुछ नहीं हो रहा यह जातर खासकर कि रात को वहें कॉमें करें अपिए का most जिसको silent केरा केते हैं कि रात को बाइट करता है उसका teeth mark आसानली से आपको नजराइए थी आठासकर कि खुलें आख में तो आपको नहीं की मुझे में और अनपच wahा है में कुछ खाना खाने के बाद में इस तरह हो रहा लेकिन आइसा नहीं आप पेट में कुछ लेठान हो आपको साप नजर आ जाएगा कियो कि साब बाइट करने के बाद वा सुस्थ होता है तुरंध वहां से जाने सकता और उसके सातáfic साध तुरंध आप क्या करें तुरंध डोक्टर का पासदा आए और इसका सबसे पहला प्राथिमिंग उपचार है किसी को भी मरीज को बैठ किया उसको भीड़ भार से अलग कर दें इसके साथ साथ तुरंद जितना भी जल्दी हो सेकर जो बहान मिले उस बहान में उसको बैठा ले और उहां से आप अस्पिटाल कि और चेले जिला हीलाय जहां पर साँका एंटे विरनम सी इलाज होता है और रास्ता में चलते हुए आप को सिस करें प्राथिमी उपचार ना कि आप घर में बैठके पहले प्राथिमी उपचार करें आदा गंटा उसके बात डॉक्टर के और पास है करेंगे तो मरीज डर जाएगा और हाइपटेंशन बढ़ेगा हाइपटेंशन से तेजी से उस्टोग भी हो सकता है ग्रिधे घात से मृत्तु भी हो सकता है इसलिए उस मरीज को पहले आप बहार में बठा लीजे उसके बाद डॉक्टर का पास जाए और वहां पर पहले कंफ प्राण नहीं है लेकिन एक चीज ध्यान दीजिए कॉमन करेट में आपको एंटी भेनम का साथ-साथ दो चीज का बस सकता है एट्रोपीन और माइस्टेजमीन या नियोस्टेजमीन और उसके साथ-साथ आगर आपको रसल वाइपर बाइट करता है तो रसल वाइपर में इ होता क्या है आपको मस्टे सी 파randy मुई से ब्लाडाता है ये थोड़ा लेट से होता है लेकिन ये दो तीन चार खिंटे के नंदर में आपको जब 잠शे होगा उससमें बाइटिंग सबसे पहला आए गर आपको सुजन हो रहा नहीं आ तो सोच लेजी आपको जो वहनत इन्जेट वाए जो सांप इबाईट क्यास हुआ है इस नम्र में को करें मैं आपको 100% आपको आपको वाइड लाइन करूंगा और आपका मरीज को 100% बचाऊंगा दोस्तों उसके साथ-साथ कोई भी अगर मेडिसिन का भी अडवाइज साइए तो आप तुरंद कॉल करें मैं को कम से कम रास्ता में जब जाते समय प्राथिम उपचार के लिए क्या क्या करना वो मैं बताऊंगा तो इससे पहले में चोटा सा उपाई बताता हूं आपके घर में पुजा स्थाल में कपूर होता है जिस जोर से सांस को अंदर की और खिचना है ताकि आपको फेफड़े में उस सांस को जाए और उसके पाथ आपको एंटी ऑक्सिजन पाइदा करता है कपूर में जिससे आपको नीद आने नहीं देगा और आपका मरीश को आसानी से होस्पिटल तक पहुंचा सकता है यह जस्ट और करेश समझ के मरीश को घबरा दते हैं बोलते हैं कि तुमको कराइद काट लिया है और यह इसके साथ साथ कभी बहुत सरा बिहार में क्या होता है कि कौमन उल्फ को सेकड़ा के नम से जानता है वहां पर भी इसके बारे में अनविश्वास यह है कि यह सांस काटने के बा ऐसा कोई तंत्रिक बाबा नहीं है जो जहार फोंक से आपके मरीश को बचा सकता है तो आज के लिए तना ही अब सभी को अनुर्थ करता हूं इस वीडियो को जाज अस्यार करें आज के लिए तना ही जहिन जए भारत